दोस्तो देखो आज ना इस दोस्तो विडियों के अंदर मैं दोस्तो आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तो ऐसे ना दो प्रकार के काम जी हाँ ऐसे दोस्तो दो प्रकार के काम जो दोस्तो दो प्रकार के काम ना अगर दोस्तो आप अपने जिन्दगी में करोगे जैसे जैसे मैं आपको बताने वाला हूँ वैसे वैसे प्रोपरली अगर दोस्तो उन दो कामों को अगर दोस्तो आप अपने जिन्दगी में करोगे ना तो दोस्तो मैं आपका भाई आपको दोस्तो गैरेंटी देता हूँ कि दोस्तो आपको ना जो भी दोस्तो अवरत जो भी तो दोस्तो ठका ठक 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 आप दोस्तो उसको पटा सकते हो क्योंकि दोस्तो ऐसा मैने ना मेरे दोस्तो जिन्दगी में खुद दोस्तो करा है मैं दोस्तो बाकी लोगों के जैसा हवा हवाई बाते बताना सुनी सुनाई बाते बताना ऐसा दोस्तो मैं बिल्कुल भी नहीं करता तो दोस्तो आज का वीडियो भूत इंपोर्टेंट है ऐसा दोस्तो कॉलिटी वीडियो आपको कही भी देखने के लिए नहीं मिलेगा तो दोस्तो आपका भी फर्ज है कि दोस्तो वीडियो को पूरा देखे तो दोस्तो बिना कुछ टाइम पास करे सीधी बात नो बकवास चलो शुरू करते हैं आज के इस थमाकेदार विडियों को दोस्तो देखो सबसे पहिले जो दोस्तो फश्ट नंबर का जो दोस्तो काम है ओ दोस्तो कोनसा काम है कि दोस्तो अगर आपको ना किसी भी दोस्तो अवरत को किसी भी दोस्तो भावी को अगर दोस्तो आपको पटाना होगा ना तो दोस्तो सबसे पहले आप दोस्तो क्या करो कि दोस्तो उस अवरत की या फिर दोस्तो उस भावी की आपना दोस्तो 10-15 लोगों के बीच में उसकी दोस्तो तारिप करो क्या बोला मैंने 10-15 लोगों के बीच में उसकी दोस्तो तारिप करो अभी दोस्तों आप मुझको ऐसा बोलोगे कि भाई अगर तारीपी करनी है तो इतने 10-15 लोगों के बीच में हम लोग उसकी तारीप क्यों करे मतलब जब वो अवरत ना अकेली होती है तो अकेले में भी हम लोग उसकी तारीप कर सकते है बट मेरे भाई ऐसा नहीं होता अवरतों को ना एक तो अपनी तारीप सुनना उनको दोस्तों भूत पसंद होता है और दोस्तों अगर वही तारीप अगर दोस्तों कोई भी बंदा ना अगर दोस्तों 10-15 लोगों के बीच में अगर दोस्तों उसकी करता है ना तो दोस्तों उस अवरत को ना भूत दोस्तों अच्छा लगता है बट दोस्तो यहाँ पर दोस्तो प्राब्लम दोस्तो क्या होती है कि दोस्तो 10-15 लोगों के बीच में आप दोस्तो उसको क्या बोलोगे मतलब दोस्तो अगर आपने 10-15 लोगों के बीच में अगर दोस्तो उसको ऐसा बोला कि भाबी जी आपना एकदम सुन अगर दोस्तो उस औरत ने आपको खाना खाने के लिए अपने घर पे बुलाया और दोस्तो खाने के टेबल के उपर ना अगर दोस्तो मैं आपको एक्जम्पल दे रहा हूँ तो दोस्तो मतलब उस औरत ने आपको खाना खाने के लिए बुलाया तो दोस्तो जब हो औरत ना मतलब दोस्तो जब हो भावी आपको खाना देगी तो दोस्तो खाना खाते समय ना दोस्तो आप दोस्तो 10-15 लोगों के बीच में उसको दोस्तो ऐसा बोलो कि भावी जी आपने जो खाना बनाया है न वो एकदम टेश्टी है ऐसा लग रहा है कि मैं किसी होटल में खाना खा रहा हूँ मतलब आपका जो खाना है न वो मतलब होटल के खाने से भी एकदम टेश्टी है मतलब आपने होटल मैनेजमेंड का कोर्स किया था क्या क्योंकि इतना अच्छा खाना आ आप कैसे बना लेती हो मतलब आपके हाथ में न सच में अच्छा स्वाद है ऐसा दोस्तो आप उसको बोलो मतलब दोस्तो उस अवरत को न इतना दोस्तो अच्छा लगेगा कि दोस्तो मैं आपको बता नहीं सकता बट दोस्तो अगर आपको ऐसा नहीं बोलना है वो दोस्तो ऐसा भी दोस्तों बोल सकते हो कि भावी जी आपका जो सोभाव है न ओ मुझे भूत ज्यादा पसंद है आपका जो दिल है न ओ भूत ज्यादा साप है मतलब आपके जैसी अवरत न मैंने आज तक नहीं देखी मतलब आपना हमेशा सच बोलती हो आप कभी भी किसी भी वेक्ती को भूका नहीं देती आपना लोगों की मदद करती हो मतलब दोस्तों ऐसी तारिपना दोस्तों 10-15 लोगों के बीच में आप दोस्तों उसकी करो इससे दोस्तों क्या होगा कि दोस्तों बहुत अवरतना दोस्तों आपके उपर इतना दोस्तों इंप्रेस होगी ना कि दोस्तों मैं आपको बता नहीं सकता कभी ना कभी तो दोस्तों करके देखो अभी दोस्तो उसके बाद जो दोस्तो दुसरे परकार का काम है तो दोस्तो दुसरे परकार का काम कौन सा है कि दोस्तो अगर आपको ना किसी भी दोस्तो अवरत को किसी भी दोस्तो भावी को अगर दोस्तो आपको पटाना होगा ना तो दोस्तो उस भावी की ना दोस्तो क्या बोला मैंने उस दोस्तो भावी की एक्स्ट्रा कियर आप दोस्तो किया करो जो की उसका हस्बंड एना वह बिल्कुल भी नहीं करता जैसे की दोस्तो फोर एक्सम्पल मतलब दोस्तो वह अवरत ना शौपिंग करके अपने घर पे आ रही है और उसके हातों में बड़ी बड़ी थैलिया है मतलब आपने ऐसा देखा थो दोस्तो आपना तुरंत जाकर उसको ऐसा बोलो कि अरे भावी जी इतना बड़ा बड़ा ह आप अपने कोमल हातों से क्यों उठा रही हो लाओ यह सामान ना मुझको दे दो मतलब यह मैं सामान उठा कर आपको अपने बिल्डिंग तक छोड़ दूंगा ऐसा दोस्तो उसको बोलो इससे दोस्तो क्या होगा कि दोस्तो उस अवरत को लगेगा कि देखो देखो जो मेरा हस्बंड भी बिल्कुल भी नहीं करता जो मेरा पती भी बिल्कुल भी नहीं करता तो उस चीज़ों को यह बंदा करता है मतलब दोस्तो ऐसे दोस्तो कुछ दोस्तो काम करो मतलब उस अवरत को ऐसा लगना चाहिए कि जो मेरा हस्बंड भी बिल्कुल भी नहीं करता तो उन चीजों को यह बंदा करता है ऐसा दोस्तो जब उसको लगेगा ना थो दोस्तो उसी दिन उसी समय वो दोस्तो भावी ना आपके उपर इतना दोस्तो इंप्रेस होगी ना कि दोस्तो मैं आपको बता नहीं सकता कभी ना कभी तो दोस्तो ट्राइ करके देखो आप दोस्तो तुझे ना खुद दुस्तों बोलोगे अभी दुस्तों फिलहाल आजकी इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद